आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वार्षिक परीक्षा कक्षा बारहवीं विषय इतिहास के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के सॉल्यूशन की। इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास शेयर कीजिएगा और पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उनका सॉल्यूशन भी मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिया है, तो उनको भी आप ज़रूर देखिए। पहले क्वेश्चन की ओर चलें तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, पाटलिपुत्र किस साम्राज्य की राजधानी थी? तो ऑप्शन नंबर अ मगध इसका सही आंसर रहेगा। कौन से वंश को उसके मात्र नाम से चिन्हित किया जाता था? तो मौर्य, माफ़ कीजिएगा, सातवाहन को। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो लुम्बिनी में हुआ था। शेख मुइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो वो अजमेर में है। पांचवा है, अबुल फजल कौन थे? तो ये आईने अकबरी के लेखक थे। अगला है, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? तो ये सिंधु मांझी था। अगले प्रश्नों की ओर चलें तो रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। जैसे सेंट जॉर्ज किला शहर में स्थित है तो ये चेन्नई में है। चंपारण सत्याग्रह द्वारा किया गया है तो महात्मा गांधी द्वारा किया गया था, 1917 में हुआ था। ठीक है, अगला है शेयर क्रॉपर्स के ऊपर था ये। खान अब्दुल गफ्फार खान को गांधी कहा जाता है, सीमांत गांधी कहा जाता है। भारत देश 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ था। कुरु महाजनपद की राजधानी थी तो इंद्रप्रस्थ। भगवत गीता में उपदेश दिए थे तो श्री कृष्ण ने दिए थे। सुल्तान जहां बेगम की शासिका थी तो भोपाल की थी। आगे बढ़ते हैं, सही जोड़ियां हैं तो वी एस सुक्थांकर का संबंध महाभारत का समालोचनात्मक संस्करण, विनय पिटक का संबंध है बुद्ध की शिक्षाएं नियमावली, सिंह शीर्ष का संबंध है सारनाथ से, रैयतवाड़ों का संबंध है औपनिवेशिक राजस्व प्रणाली से, अमीर खुसरो का संबंध है मध्यकालीन महाकवि एवं लेखक, और शंकर देव का संबंध है कीर्तन और सत्संग से। अब एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देना है। इसे लिंगायत संप्रदाय में किसकी पूजा की जाती थी? तो ब्रह्मा जी की। फतेहपुर सिकरी का निर्माण किसने कराया था? तो अकबर द्वारा कराया गया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस कौन था? तो कोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी के गवर्नर। प्लासी के युद्ध में किसकी विजय हुई थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी। अगला है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 में हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो 1942 में हुआ था। सरकारें सरकारी कागजों से नहीं बनती, सरकार जनता की इच्छा की अभिव्यक्ति से होती है, यह कथन किसने कहा? तो ये रूसो के द्वारा भी कहा गया है और पंडित पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा भी कहा गया है। ठीक है, दोनों में से आपने यदि एक भी लिखा हो तो सही है और दोनों भी लिख दिए हो तो भी सही रहेगा।
सत्य असत्य बताना है, जैसे उपनिवेशिक काल में नियमित रूप से दशकीय जनगणना अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुई, तो ये सत्य है। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में कांग्रेस ने अपना वार्षिक अधिवेशन लाहौर में किया, सत्य है। मौर्य शासक अपने नाम से नाम के आगे देवपुत्र की उपाधि लगाते थे, सत्य है। प्रयाग प्रशस्ति की रचना हरिषेण ने की थी, यह सत्य है। ये मैं आपके लिए, मतलब आपको कंफर्म हो तो इसका आप मुझे आंसर बताएंगे, ठीक है, एज ए होमवर्क। छठा है, दांडी मार्च 1930 ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस द्वारा प्रारंभ किया गया था, तो यह सत्य है क्योंकि महात्मा गांधी द्वारा किया गया था, ना। बाकी ये प्रश्न थे। I hope कि पेपर आपका अच्छा गया हो। I think paper सरल था। आपका पेपर कैसा रहा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और पिछले वीडियोस जैसे हिंदी, इंग्लिश हो गए, आपके पॉलिटिकल साइंस हो गए, इकोनॉमिक्स हो गए, इनके सॉल्यूशन भी यदि आप देखना चाहें तो मैंने प्लेलिस्ट बना दी है वार्षिक परीक्षा 2022 के नाम से, वहाँ पर जाकर आप उन पेपर्स को देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, thank you very much, all the best for your further future, thank you once again.